Welcome back to my channel guys. तो today's recipe is Ghanule, Maharashtra special Ghanule Tikhi जलेबियाँ। तो चलिए देखते हैं क्या क्या इंग्रेडिएंट्स हैं। यहाँ पे मैंने लिया है बेसन, एक कटोरी एक कटोरी आटा लिया है, दो टेबलस्पून अदरक लहसुन संभार का पेस्ट लिया है। ये मैंने फ्राई किए हैं, डीप फ्राई ऑनियंस है, ये है कोकोनट, ये है जीरा और धनिया खड़ा, टमाटो, एक प्याज, अजवाइन, हल्दी, नमक, लाल मिर्च, एक टेबलस्पून ऑयल, गरम मसाला, धनिया पाउडर। तो चलिए नेक्स्ट प्रोसेस पे, यहाँ पे ये हमको करना है ड्राई रोस्ट। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसको ड्राई रोस्ट करने से ग्रेवी में। हमारी ग्रेवी भी थिक बनती है कोकोनट की वजह से। तो चलिए यहाँ पे मैंने ड्राई रोस्ट किया है। इसका अरोमा आप जैसे ही रोस्ट करेंगे इसकी फ्रेगरेंस आएगी, बहुत ही अच्छी फ्रेगरेंस होती है ये। देखिए आप, इसको ज़्यादा नहीं पकाना है, अदरवाइज़ ये जल जाएंगे और कड़वा फ्लेवर देंगे। यहाँ पे देखिए मैंने पॉट में ये आ, मसाला डाल दिया है। इसके बाद मैंने यहाँ पे ऑनियंस ऐड किए हैं। इसके बाद ये जो फ्राइड ऑनियंस है ये मैंने ऐड किए हैं। टमेटोज़, इसका हम फाइन पेस्ट बना लेंगे। यहाँ पे मैंने फाइन पेस्ट रेडी कर लिया है। नेक्स्ट प्रोसेस पे चलते हैं, डो बनाने के प्रोसेस पे। तो यहाँ पे मैंने ये आटा लिया है और ये बेसन ऐड किया है इसी में। साथ ही साथ इसमें मैंने अजवाइन, हल्दी और नमक भी ऐड कर लिया है। और इसको आप ज़्यादा ऑयल भी लिया है इसी के साथ साथ एक टेबलस्पून। यहाँ पे हम इसका डो बना लेंगे। डो हमें ज़्यादा नरम नहीं बनाना है, ज़्यादा सॉफ्ट वाला डो नहीं होना चाहिए, because इसे हमें जलेबियाँ रेडी करनी है। यहाँ पे मैंने एक आटे का पेड़ा ले लिया है और इसको मैंने किया है रोल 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 रोल। जलेबियाँ बनानी है हमें बेसिकली आटे की। तो यहाँ पे मैंने ये बना ली है जलेबी। देखिए आप ऐसे जलेबी बनाइए, राउंड राउंड घुमाइए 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 घुमाइए, और जो इसका एंड है इसको लास्ट में पिंच करके आप लॉक कर दीजिए। ये देखिए ये हो चुका है लॉक। इसी तरीके से मैंने सारी ये जलेबियाँ रेडी कर ली हैं, तीखी जलेबी हमारी। चलिए तो चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया है। पैन में मैंने चार टेबलस्पून सॉरी चार बड़े चम्मच ऑयल लिया है। आप अपने अकॉर्डिंग तेल कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऑयल मैंने ऐड किया है। इसी में जैसे ही हमारा ऑयल थोड़ा गर्म होने लगे, गर्म हो जाए, तो यहाँ पे मैं अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें ऐड कर दूँगी। ये देखिए हमारा तेल हो चुका है गरम और ये मैंने ऐड किया है अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन अगर कच्चा हो तो सब्ज़ी में बहुत स्मेल आती है उसकी, तो बेटर है कि आप किसी भी सब्ज़ी को बनाने से पहले अदरक लहसुन अच्छे से फ्राई कर लीजिए दो मिनट, ताकि उसका जो रॉनेस है वो निकल जाए। दो मिनट के बाद आप बाकी मसाले ऐड कर लीजिए तो जो रॉनेस है सब्ज़ी में जो लगती है अदरक लहसुन की स्मेल वो नहीं आएगी। तो देखिए यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ ये जो फाइन पेस्ट हमने बनाया था ये, तो ये मसाला मैंने ऐड कर दिया है। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए, चला लीजिए और इसको धीमी धीमी आंच पे पकने दीजिएगा पाँच से सात मिनट के लिए ढक्कन लगा के। और यहाँ पे मैंने भी इसको पाँच से सात मिनट तक ढक्कन लगा के कुक कर लिया है। देखिए अब हम चेक करेंगे पाँच से सात मिनट बाद तो सारा ऑयल हमारा ऊपर आ चुका है। It means हमारा जो मसाला है वो रेडी हो चुका है। देखिए मसाला हमारा हो चुका है रेडी। अब हम इसमें जो ड्राई हमारे मसाले हैं वो इंग्रेडिएंट्स हम ये ऐड करने वाले हैं। धनिया पाउडर और हल्दी, ये रेड चिली पाउडर आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। गरम मसाला जैसे ही हम ऐड करेंगे ये ड्राई होने लगेगा मसाला। देखिए ध्यान से गैस सिम रखिएगा क्योंकि ये जल जाते हैं जल्दी। यहाँ पे मैंने नमक ऐड किया है और ये हमारा स्पेशल इंग्रेडिएंट है, ये मैंने पिंच ऑफ शुगर ली है। इससे हमारी जो ग्रेवी है वो काफ़ी अच्छी दिखती है और एक अच्छा टेस्ट भी आता है। यहाँ पे मैंने पानी भी ऐड कर लिया है। आप अपने अकॉर्डिंग, आपको अगर ग्रेवी थिक चाहिए तो आप कम पानी ऐड कीजिए, थिन चाहिए तो ज़्यादा पानी ऐड कीजिए। इसको मैंने ढक दिया है, बॉईल आने तक इसको मैंने पका लिया है। ये देखिए हमारी ग्रेवी जो है वो रेडी हो चुकी है, बॉईल हो रही है। इस टाइम पे हम इसमें ऐड करेंगे हमारे तीखी जलेबियाँ। तो ये मैंने एक एक करके सारी ऐड कर दी है और इसको ढक के 10 से 12 मिनट तक धीमी धीमी आंच पे होने दीजिए ताकि ये आटा और बेसन अच्छे से कुक हो जाए। 10 मिनट के बाद हमारी डिलीशियस recipe ये हो जाएगी रेडी। अगर recipe पसंद आए तो please do like, subscribe to my YouTube channel. Thank you so much. Bye bye.